नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अंजली नाम के अर्थ, राशी और वेक्तित्तों के बारे में अधिक्तर माता पिता अपने बच्चे का नाम अंजली रखना चाहते हैं लेकिन इससे पहले वो इसका मतलब जानने का प्रयास नहीं करते अंजली नाम का मतलब श्रधा अंजली जो दोनों हाथों से एक साथ प्रार्थना में जुड़ जाता है सम्मान पूर्ण होता है अंजली नाम का खास महत्तो है अंजली नाम की महिलाओं की राशी मेश राशी है और इनके स्वामी ग्रह मंगल ग्रह है मेश राशी के आराद देव भगवान श्री गणेश को माना जाता है जिस मौसम में खेट सरसों के पीले फूलों से भर जाते हैं उस मौसम में इस राशी की अंजली नाम की लड़कियों का जन्म होता है अंजली नाम की लड़कियों में सिरदर्द, बुखार, चोट लगने की संभावनाएं गुसेल प्रविर्ती आधी देखने को मिलती है इस राशी की अंजली नाम की लड़कियों में पेट में गड़बड़ी और दिमाग से जुड़ी समस्याओं जैसे भूलने की बिमारी होने की संभावना अधिक रहती है मेश राशी की अंजली नाम की लड़कियों को अपने मन पर नियंतरन नहीं होता जिस कारण ये खुद को खाने से रोक नहीं पाती और पेट की बिमारियों से ग्रस्थ हो जाती है अंजली नाम की महिलाओं का शुब अंक नौ होता है अंजली नाम की लड़कियां मानसिक रूप से मजबूत होती है और मुश्किलों का हिम्मत से सामना करती है अंजली नाम की महिलाओं को हर नए काम की शुरुआत में काफी मेहनत करनी पड़ती है लेकिन अंत में ये सफलता प्राप्त कर ही लेती है जिनका भी नाम अंजली होता है वो किसी भी व्यक्ति या परिस्थिती से नहीं डरती कभी कभी यही बात इनके लिए परिशानी का कारण बन सकता है अंजली नाम की लड़कियों में नेत्रित्व करने का गुण होता है नो अंग से जुड़ी अंजली नाम की लड़कियों को दोस्ती ही नहीं दुश्मनी भी अच्छी तरह से निभानी आती है अंजली नाम की महिलाओ का वेतित्व, अंजली नाम की महिलाओ की राशी मेश राशी है इन में अद्बुसाहस और महतोकांशा होती है ये काफी जिग्यासू होती हैं और खुद में विस्वास रखती है अंजली नाम की लड़कियों को मुसीबतों से बिलकुल भी डर नहीं लगता अंजली नाम की महिलाओं को नए नए काम करना अच्छा लगता है ये हमेशा उर्जा से भरी होती है अंजली नाम की लड़कियों में काफी अहंकार होता है ये अपने करियर और पैसो के मामले में किसी प्रकार का समझोता करना पसंद नहीं करती दोस्तों अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे धन्यवाद